Hello Friends, तो आज हम बनाएंगे बहुत ही क्रिस्पी कुरकुरा chatpata nasta, जिसे हम Kache Aloo और Gehun Ke Aate से बनाकर बहुत ही कम समय में सिंपल तरीके से घर पे ही कुछ रखी चीज़ों से बनाकर इसको तैयार करेंगे। जब भी आपको कुछ चटपटा सा और क्रिस्पी खाने का मन करे तो आप इसे झटपट से बनाकर तैयार कर सकते हो। और देर किस बात की, चलिए बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको हमारी recipe पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और शेयर कर देना। चलिए बनाना शुरू करते हैं। video को बनाने के लिए इधर हमने दो Kache Aloo लिए हैं मीडियम साइज़ के, आप देख सकते हो। इनको धुल लिया था और छील लिया था अच्छे से। उसके बाद लेंगे मीडियम साइज़ का ग्रेटर। उसके बाद इनको हमें दोनों आलूओं को इसी तरीके से ग्रेट कर लेना है। इधर हमने दोनों आलूओं को ग्रेट कर लिया है। एकदम मीडियम साइज़ वाला लेंगे तभी ये nasta हमारा बहुत अच्छा बनने वाला है। उसके बाद हमें इसमें पानी डाल लेना है। दो बार हमें अच्छे से क्लीन कर लेना है ताकि स्टार्च इसका निकल जाए आलू का। इस तरीके से मसलते हुए आलूओं को धुल लेंगे। इधर हमने आलू को धुल लिया है अच्छे से। उसके बाद हमें अच्छे से निचोड़ के दूसरे बाउल में इसको इस तरीके से रखते जाना है। पानी बिल्कुल ही बचना नहीं चाहिए। जितना हमने आलू ग्रेट किया है सारा अच्छे से निचोड़ लिया। आप देख सकते हो कितने खिले खिले से लग रहे हैं। उसके बाद इसमें हम डालेंगे सूजी बारीक वाली, दो चम्मच भरकर इसमें हम सूजी डालेंगे। सूजी को ना पहले से ही डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए, पानी के इसके आलूओं के साथ में अच्छे से फूल जाएगी। उसके बाद लेंगे एक कटोरी भरकर इसमें हमने पालक लिया है बारीक कटा हुआ, धुल के क्लीन कर लिया था। उसके बाद बारीक बारीक कट कर लिया था और अब इसको बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। इधर हमने कुछ सब्जियां ली हैं। एक प्याज लिया है मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ, दो से तीन ग्रीन चिली डाल देंगे इसमें। उसके बाद अदरक लिए और लहसुन लिया है कुटा हुआ और इसको ग्रेट कर लिया था दोनों को एक एक चम्मच भर के। उसके बाद लेंगे एक गाजर ग्रेट की हुई, इसको भी डाल देंगे इसमें। सारी सब्जियां अच्छे से ऐड कर दी। उसके बाद डालेंगे फ्रेश हरा धनिया बारीक कटा हुआ। उसके बाद डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। नमक आप कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद इसको अच्छे से सब्जियों के साथ आलू को हमें मिक्स कर देना है। अगर आपको और भी कुछ वेजिटेबल्स इसमें ऐड करने हैं तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। अगर स्किप करने हैं तो स्किप भी कर सकते हो।
अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। उसके बाद कुछ मसाले ऐड कर लेंगे। वन चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, वन चौथाई चम्मच इसमें हम ब्लैक पेपर, काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। उसके बाद डालेंगे एक चम्मच भरकर जीरा, छोटी सी चम्मच आप साइज़ देख सकते हो। उसके बाद एक चम्मच भरकर अजवाइन डालेंगे। अजवाइन से ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद रेड चिली फ्लेक्स डाल देंगे थोड़ी सी, जीरे का पाउडर डालेंगे वन चौथाई चम्मच। उसके बाद डालेंगे एक कटोरी भरकर हमने लिया है गेहूँ का आटा, जो हम नॉर्मल घर में रोटी बनाते हैं वो वाला, इसको डाल देंगे। और इसे भी हमें अच्छे से मसाले के साथ और सब्जियों के साथ मिक्स कर लेना है। इधर हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है, हाथ से भी मिक्स कर सकते हो आप। उसके बाद इसमें हमें डालना है थोड़ा सा पानी, थोड़ा सा थिक हो रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी के साथ इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। कंसिस्टेंसी आपको ध्यान में रखनी है, ऐसी रखनी है। उसके बाद कढ़ाई लेंगे, इसमें हमने दो चम्मच ऑयल लिया है, ज़्यादा ऑयल नहीं लेंगे, ऑयल को गर्म कर लेंगे। उसके बाद पेस्ट को लेंगे, इस तरीके से राउंड शेप में छोटा छोटा फैला देंगे। जितना कढ़ाई में स्पेस होगा उतना एक साथ हम डाल देंगे। आप देख सकते हो video में इस तरीके से आपको सेट कर देने हैं। उसके बाद ऊपर से डालेंगे सफ़ेद तिल, ऊपर से इनके डाल देंगे। उसके बाद डालेंगे रेड चिली फ्लेक्स थोड़ी थोड़ी ऊपर से। अगर आप ऐसे ही बना बनाना चाहते हो सिंपल तरीके से तो सिंपल भी आप बना सकते हो। उसके बाद गैस को कर देंगे मीडियम फ्लेम पे और इसे अच्छे से सिकने देना है। और अभी इनको पलट देंगे। बहुत देख देख सकते हो आप कितना प्यारा कलर आया हुआ है, गोल्डन ब्राउन। सारे नाश्ते को इसी तरीके से पलट के हमें दोनों तरफ गोल्डन ब्राउन कलर आने तक पका लेना है। बहुत ही प्यारा कलर आ चुका है, आपको देख ही पता चल रहा होगा, बहुत ही क्रिस्पी और एकदम मज़ेदार लगने वाले हैं। और अभी इनको हम प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। जो बचा हुआ नाश्ता उसे भी सेम इसी तरीके से सेक के रेडी कर लेंगे। इधर हमने सारा नाश्ता बनाकर रेडी कर लिया, बहुत ही झटपट से और बहुत ही कम टाइम में बनकर रेडी हो गया था। अगर आपको हमारी recipe पसंद आती है तो प्लीज़ हमारी video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank for watching, मिलते हैं आपको अगली video में।